हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study life में। आज हम बात करने जा रहे हैं Polity GK के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो आज बात करेंगे Lok Sabha के बारे में। देखो, Lok Sabha से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, उन सभी क्वेश्चंस की बात करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए हैं। चाहे Railway का कोई भी एग्जाम हो, चाहे SSC का हो, चाहे POLICE का हो, कोई सा भी एग्जाम हो फ्रेंड्स, किसी ना किसी एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं और उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया है। अगर आप एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हो तो आपको खुद को पता चलेगा ये क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हुए हैं। तो इस टॉपिक से टोटल हमने साठ क्वेश्चंस यहाँ पे लिए हैं और इस वीडियो को आप कंप्लीट देखते हो तो ये जो वीडियो है इससे बाहर इस टॉपिक से आपको कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। तो चलो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं सेशन को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आंसर कीजिएगा साथ साथ कमेंट बॉक्स में जिस भी किसी क्वेश्चन का आंसर आपको आता है। स्टार्ट करते हैं सेशन को, देखते हैं पहला क्वेश्चन। ये लीजिए, आ चुका है आपके सामने पहला क्वेश्चन और आपसे पूछा जा रहा है कि मूल संविधान में Lok Sabha सदस्यों की संख्या आपको बतानी है कितनी निर्धारित की गई थी। Very very important friends, confuse नहीं होना है। देखो बात क्या हो रही है, मूल संविधान की बात हो रही है। मूल संविधान में Lok Sabha सदस्यों की संख्या आपसे पूछी जा रही है कितनी निर्धारित की गई थी। तो फ्रेंड्स ये निर्धारित की थी पाँच सौ, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि अधिकतम कितनी सदस्य संख्या हो सकती है तो उस केस में आपको आंसर करना होगा फाइव फाइव टू। लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है मूल संविधान में Lok Sabha सदस्य जो है उसकी जो संख्या निर्धारित की गई थी वो कितनी की गई थी, तो इस केस में हमारा आंसर होगा फाइव हंड्रेड। नेक्स्ट देखिए, अब आपसे क्या पूछा है, इकतीसवें संविधान संशोधन के बारे में पूछा है कि जब इकतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम लागू किया गया था तो उसके द्वारा, मतलब इसके द्वारा Lok Sabha में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई थी। तो फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिए, इकतीसवें संविधान संशोधन की बात करें तो इसके द्वारा Lok Sabha में अधिकतम सदस्य संख्या की बात करें तो पाँच सौ पैंतालीस आपका आंसर हो जाएगा, पाँच सौ पैंतालीस राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा जा रहा है कि Lok Sabha की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिए क्वेश्चन को, बहुत बार पूछा गया है फ्रेंड्स, तो आपको ध्यान रखना है अधिकतम कितनी हो सकती है, तो अधिकतम हो सकती है पांच सौ बावन। अब देखो इस टाइप के जो क्वेश्चन है यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है। मैं फिर से रिवाइज करा देती हूँ। सबसे पहले तो देखो, मूल संविधान में सदस्यों की संख्या पूछी जाए तो कितनी निर्धारित की गई थी, पांच सौ, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया पांच सौ। और अगर पूछा जाए इकतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है Lok Sabha में, तो इस केस में आप आंसर करोगे पांच सौ पैंतालीस, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाए कि भाई अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, जो कि यहाँ पे पूछा गया है, तो इस केस में आप आंसर करोगे पांच सौ बावन। तो ये तीनों चीजें क्लियर है, उम्मीद करती हूँ सारी चीजें क्लियर हो रही हैं। नेक्स्ट देखिए, वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित करती है? अब देखो क्वेश्चन क्या पूछा है, वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य ऐसे हैं जो कितने सदस्यों को राज्य की जनता, फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, राज्य की जनता जो है वो सीधे निर्वाचित करती है। तो कितनों को करती है? तो फ्रेंड्स ये करती है 530 को सीधे निर्वाचित करती है, 530। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आपसे पूछा जा रहा है कि वर्तमान में संघ शासित क्षेत्रों की जनता लोकसभा में अपने कितने प्रतिनिधियों को निर्वाचित कर भेजती है? ऑप्शन है तेरह, बीस, बाईस या फिर पच्चीस। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा तेरह, तेरह। देखो ऑप्शन ए तेरह यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। थर्टीन प्रतिनिधि ऐसे हैं जिनको निर्वाचित करके भेजती है, तेरह। नेक्स्ट देखिए, वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की प्रभावी संख्या आपको बतानी है। फ्रेंड्स बात हो रही है वर्तमान की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। ऑप्शंस हैं आपके सामने 540, 545, 548 या फिर पाँच सौ बावन। तो फ्रेंड्स वर्तमान में पूछा गया है जो कि है 545। देखो यहाँ पे बात करें लोकसभा सीट की तो देखो आप इस तरह से कर सकते हो 543 और दो एंग्लो इंडियन, तो इस तरह से कुल मिला के 545। नेक्स्ट देखिए, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? Very very important. Lok Sabha में जो राज्य है हमारे भारत के स्टेट, उनको किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? जनसंख्या के आधार पे, क्षेत्रफल के आधार पे, गरीबी के आधार पे या फिर भाषा के आधार पे। तो फ्रेंड्स आवंटित होती है जनसंख्या के आधार पे, तो सीटें आवंटित होती है जनसंख्या के आधार पे, पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है फ्रेंड्स, आंसर बताइएगा। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन पे हम पहुंच चुके हैं। आपका क्वेश्चन है कि लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से कब की गई थी, ये आपको बताना है। लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र जो है इनकी जो सीमा निर्धारण की गई थी वो फर्स्ट टाइम यानी पहली बार कब की गई थी? तो फ्रेंड्स ये पहली बार की गई थी उन्नीस सौ बहत्तर में, 1972 में पहली बार की गई थी। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन बी, राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने और आपसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर टेन जो कि है लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस प्रकार होते हैं? इसके लिए ऑप्शन है ऑप्शन ए एकल सदस्य निर्वाचन क्षेत्र, बहु सदस्य निर्वाचन क्षेत्र या फिर उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हो जाएगा लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र की बात करें तो एकल सदस्य निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। ये लीजिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है और इसका आंसर बता दीजिए friends, very very important, mark कर लीजिए क्वेश्चन को।
लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। 1947 में, 1948 में, उन्नीस सौ बावन में या फिर 1956 में। फ्रेंड्स बात हो रही है लोकसभा की, और लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव जो हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ बावन में, 1952 में हुआ था। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 पे पहुंच चुके हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है, उसका नाम आपको बताना है। क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग पूछा है फ्रेंड्स, और इसके लिए ऑप्शंस हैं option A Chandni Chowk, option B Kolkata, या फिर ऑप्शन सी मुंबई दक्षिण, या फिर ऑप्शन डी लक्षद्वीप। फ्रेंड्स क्षेत्रफल की दृष्टि से हम बात करें तो देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? लक्षद्वीप। लक्षद्वीप राइट आंसर हो जाएगा। आपका आंसर होगा option D Lakshadweep right answer हो जाएगा। ठीक है, लक्षद्वीप में लोकसभा सीट की बात करें तो भाई एक है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि चुने जाते हैं, किसके द्वारा चुने जाते हैं ये आपको बताना है। ऑप्शन ए प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा, या फिर अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा, या फिर नामांकन के द्वारा, या फिर उपरोक्त सभी। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने है, आंसर कीजिए क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आपसे पूछा है लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि किसके द्वारा चुने जाते हैं, तो फ्रेंड्स ये चुने जाते हैं प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुने जाते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और आपसे पूछ लिया गया है कि राष्ट्रपति लोकसभा के दो सदस्यों को निम्न के प्रतिनिधित्व देने के लिए नामी, नामित करता है। सबसे पहले तो भाई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए क्वेश्चन को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंग्लो इंडियन, ईसाई, बौद्ध सब धर्मावली या फिर पारसी। देखो बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन, तो एंग्लो इंडियन राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। दो एंग्लो इंडियन को नामित करता है, कौन करता है? राष्ट्रपति। ये भी आपको ध्यान रखना है, एंग्लो इंडियन। नेक्स्ट देखिए, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? इसको भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। ऑप्शंस हैं 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 35 वर्ष। फ्रेंड्स लोकसभा का अगर आप चुनाव लड़ना चाहते हो तो न्यूनतम आयु होनी चाहिए 25 वर्ष। कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ये लीजिए क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने आ चुका है, इसका आंसर बताइएगा। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? उस राज्य का आपको नाम बताना है। ऑप्शन है बिहार, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल या फिर उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स आपने चुना है ऑप्शन डी, तो बिल्कुल सही जवाब है, वेरी गुड। आपका आंसर हो जाएगा option D Uttar Pradesh right answer हो जाएगा। लोकसभा में सबसे ज्यादा जो सीट है, सबसे अधिक सीट वो किसकी है? उत्तर प्रदेश की है। अब आपसे कोई पूछेगा कि भाई लोकसभा में उत्तर प्रदेश की कितनी सीट है, तो फ्रेंड्स इस केस में आपको आंसर करना है अस्सी। अस्सी सीट है, जिसमें से सामान्य वर्ग की तिरसठ है, सिक्सटी थ्री, और अनुसूचित जाति की है सेवनटीन। अब यहाँ पे देखो राज्यसभा में पूछ, देखो लोकसभा में तो हमने देख ली कितनी सीट है उत्तर प्रदेश की, अस्सी है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए राज्यसभा में कितनी सीट है, तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश की राज्यसभा में इकतीस सीट। तो ये हम देख चुके हैं। तो सबसे ज्यादा किसकी है? सबसे ज्यादा है उत्तर प्रदेश की। और इसके बाद दूसरे नंबर पे है महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र। तो देखो एक एक क्वेश्चन यहाँ पे कवर होगा, टेंशन मत लो। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है। हमें उस राज्य का नाम बताना है जिसका लोकसभा और राज्यसभा दोनों में ही प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर आंध्र प्रदेश। तो फ्रेंड्स आंसर होगा उत्तर प्रदेश। देखो उत्तर प्रदेश की बात करें तो लोकसभा में कितनी सीट है? अस्सी है। और राज्यसभा की बात करें फ्रेंड्स तो राज्यसभा में कितनी है? इकतीस। तो इस तरह से करके उत्तर प्रदेश की सबसे अधिक सीट है, तो ये आपको ध्यान रखना है। Uttar Pradesh UP right answer है ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से राज्यों के का कौन सा मत है कि यहाँ पे कुछ राज्यों के नाम आपको दे रखे हैं। अब हमें बताना है कि यहाँ पे चार ऑप्शंस में से जो राज्यों के नाम दे रखे हैं इनमें से कौन सा ऐसा युग्म है जिसमें लोकसभा की सीटें समान होती हैं। तो चलो एक एक को चेक करना पड़ेगा। पहला है पंजाब असम, ऑप्शन बी है गुजरात RAJASTHAN, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश तमिलनाडु या फिर ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश और RAJASTHAN. तो फ्रेंड्स ऑप्शन डी के साथ हम जाएंगे क्योंकि आंध्र प्रदेश और RAJASTHAN इन दोनों की बात करें तो इन दोनों की लोकसभा में सीट समान है। कितनी कितनी सीट है? पच्चीस आंध्र प्रदेश की है और पच्चीस ही RAJASTHAN की है। पच्चीस ही किसकी है? RAJASTHAN की। लेकिन अगर पूछा जाए राज्यसभा में तो फ्रेंड्स राज्यसभा में ध्यान रखना है आपको ग्यारह सीट तो आंध्र प्रदेश की है और दस सीट किसकी है? RAJASTHAN की है। तो देखो राज्यसभा में समान नहीं है लेकिन लोकसभा में इन दोनों की सीटें समान है और यहाँ पे हमसे लोकसभा के बारे में पूछा गया है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? अब देखो पहले नंबर पे तो जो लोकसभा के सबसे संसदीय क्षेत्र सबसे अधिक किस पे है? सबसे पहले तो यूपी में है और यूपी के बाद उत्तर प्रदेश के बाद दूसरे नंबर पे है फ्रेंड्स महाराष्ट्र में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, महाराष्ट्र राइट आंसर हो जाएगा। अब महाराष्ट्र में देखते हैं, एक एक चीज को देखते हैं। लोकसभा सीट की बात करें तो लोकसभा सीट कितनी है? अड़तालीस, ये आपको ध्यान रखना है। अड़तालीस तो लोकसभा सीट है और राज्यसभा सीट की बात करें तो उन्नीस राज्यसभा सीट है। तो उम्मीद करती हूँ सारी चीजें क्लियर हो चुकी है। बढ़ते इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे हम पहुंच चुके हैं। इसका आंसर आपको बताना है फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर।
बिहार में लोकसभा की सीटों की कुल संख्या आपसे पूछी जा रही है। बिहार में लोकसभा सीटों की बात हो रही है फ्रेंड्स, लोकसभा सीटों की संख्या आपसे पूछी जा रही है। तो देखो बिहार की बात करें तो लोकसभा सीट कितनी है? चालीस। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा चालीस। और अगर राज्यसभा, देखो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, राज्यसभा सीट पूछी जाए तो राज्यसभा सीट कितनी है बिहार की? तो फ्रेंड्स राज्यसभा सीट है सोलह। ये भी ध्यान रखना है, राज्यसभा सीट सोलह है और लोकसभा सीट कितनी है? चालीस है। ये ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि देखो लाइक शेयर करने से आपका कुछ नहीं जाता है, लेकिन हम मोटिवेट होते हैं, आपकी तरफ से हमें पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिलता है, एनर्जी मिलती है, मोटिवेट होते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो इसी तरह से आपका सपोर्ट देखिए, हमारी मतलब कि हमें आपका सपोर्ट चाहिएगा। तो चलो फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, और देखिए जिसके तरह के वीडियोस की आपको डिमांड है ना, चाहे कोई सा भी सब्जेक्ट हो, चाहे मैथमेटिक्स हो, चाहे रीजनिंग हो, और चाहे Computer हो, चाहे Indian GK हो, इंडिया जीके हो, चाहे RAJASTHAN जीके हो, जिस भी तरह के वीडियोस की डिमांड है, चाहे करंट के टॉपिक हो, करंट अफेयर्स वगैरह, करंट अफेयर्स के कुछ भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, या फिर डेली करंट अफेयर्स, या फिर स्टैटिक जीके, तो जिस भी तरह की रिक्वायरमेंट है ना, उसके लिए देखो आप करना क्या है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए, ताकि हमें पता चल सके आपकी, आपको किस तरह की वीडियोस की डिमांड है। चलो इसका आंसर बताना है। निम्नलिखित चार राज्यों में से किस राज्य की लोकसभा में सबसे कम सीट है? कम से स, कम, सबसे कम किसके हैं ये बताना है। एक एक को चेक करना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले दे रखा है आंध्र प्रदेश, तो चलो आंध्र प्रदेश की लिख लेते हैं। यहाँ पे आंध्र प्रदेश की लोकसभा में कितनी सीट है भाई? पच्चीस सीट है आंध्र प्रदेश की। और हरियाणा की बात करें तो फ्रेंड्स हरियाणा की दस सीट है, कितनी है? दस। और केरल की बात करें तो केरल की कितनी है? केरल की है बीस। और उड़ीसा की बात करें तो फ्रेंड्स उड़ीसा की है इक्कीस। तो अब आप देख सकते हो आपसे पूछा सबसे कम सदस्य, तो सबसे कम किसके हैं? हरियाणा के। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में किस संघ शासित क्षेत्र की सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित होकर जाते हैं? तो चलो एक एक को चेक करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले देखिए दिल्ली, दिल्ली के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं? तो भाई दिल्ली के आते हैं सात, तो यहाँ पे मैं सात लिख दूं। फिर ये पौंडीचेरी की बात करते हैं तो पौंडीचेरी में एक, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं एक सेकेंड, एक है ना। और लक्षद्वीप में भी एक। उसके बाद अंडमान निकोबार द्वीप समूह की बात करें तो यहाँ पे भी एक। अब यहाँ पे हमसे पूछा है सर्वाधिक, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा में केंद्र शासित क्षेत्र जो है इसमें सबसे ज्यादा प्रतिनिधित्व चुनकर आते हैं दिल्ली के। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर 23 पे पहुंच चुके हैं। क्वेश्चन है, संघ शासित क्षेत्र दिल्ली कितने प्रतिनिधि निर्वाचित कर लोकसभा में भेजता है? अभी अभी देखा था, सात राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 पे पहुंच चुके हैं। और वैसे ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया भी था, राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय यानी कि एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने प्रतिनिधि ऐसे होते हैं जिसको लोकसभा में मनोनीत करता है? मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स, दो दो एंग्लो इंडियंस को राष्ट्रपति मनोनीत करता है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में एंग्लो इंडियंस का समुदाय मतलब एंग्लो इंडियन समुदाय से जो दो सदस्यों को निर्वाचित किया जाता है, मनोनीत किया जाता है, वो कौन से अनु कौन से अनुच्छेद, कौन से आर्टिकल के तहत मनोनीत किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये किया जाता है आर्टिकल नंबर 331 के तहत, आर्टिकल नंबर यानी कि अनुच्छेद नंबर 331 के तहत, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर 26 आपसे पूछा जा रहा है, वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटित आवंटन जो है वो किस पर आधारित है, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स ये तो आपको पता होना चाहिए, डेफिनेटली आप सभी का आंसर सही जाना चाहिए कि वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का जो आवंटन है वो 1971 की जनगणना पर आधारित है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आपने चुना है, तो बिल्कुल सभी का सही जवाब है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधित्व प्रतिनिधियों के लिए लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में, आपका आंसर हो जाएगा 131। 131 अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति जो है इसके प्रतिनिधित्व जो है इनके लिए लोकसभा में सुरक्षित की गए हैं कितने क्षेत्र? 131। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको ध्यान देना है। छत्तीसगढ़ में आपसे पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ राज्य जो है इसमें लोकसभा सीट बतानी है कितनी है, 9, 11, 13 या फिर 8। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा 11 है, 11 लोकसभा सीट। और अगर राज्यसभा सीट पूछा जाए तो इस केस में आपका आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स छत्तीसगढ़ में राज्यसभा सीट की बात करें तो 5 राज्यसभा सीट है और 11 क्या है लोकसभा सीट। ये लीजिए क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने है और आपसे पूछा जा रहा है लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिए फ्रेंड्स। तो देखो लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल पूछा गया है, टेन्योर पूछा गया है, जो कि होता है 5 वर्ष का, 5 इयर्स का होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी पे पहुंच चुके हैं हम और आपसे पूछा जा रहा है आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है। तो देखो आपातकाल की स्थिति के दौरान क्या होता है कि जो लोकसभा है ना वो कार्यकाल, भाई लोकसभा का जो मतलब कि जो आपातकाल की स्थिति हो जाती है तो उस दौरान संसद क्या करेगा, संसद जो है वो लोकसभा का जो कार्यकाल है उसको एक बार एक वर्ष के लिए बढ़ा सकता है। कितने टाइम के लिए बढ़ा सकता है, एक वर्ष के लिए बढ़ा सकता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा है और आपसे पूछा है कि किसी भी दशा में आपातकाल की उद्घोषणा प्रवृत्त न रहने के बाद उपयुक्त अवधि कितने आ, समय आगे बढ़ाई नहीं जा सकती। कितने समय से आगे नहीं बढ़ाई जा सकती फ्रेंड्स, छह महीने से अधिक आगे नहीं बढ़ाई जा सकती। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, छह महीने से ज्यादा नहीं बढ़ाई जा सकती। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आपसे पूछा है लोकसभा में कोरम जिसको गणपूर्ति बोलते हैं इसको पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है। तो ये तो आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट सभी का सही आंसर होना चाहिए। तो आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर। तो लोकसभा में कोरम जो होता है इसको पूरा करने के लिए कम से कम वन बाय टेन है ना, मतलब कुल सदस्य जो होते हैं जो भी है, जैसे मान लो एक्स कुल सदस्य, जितने भी कुल सदस्य हैं उनका एक बटा दस भाग होना चाहिए। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, सदस्य जो संसद सदस्यों को प्रति माह के रूप में कितना मतलब कि वेतन मिलता है ये आपको बताना है। संसद सदस्य जो होते हैं, संसद सदस्यों को प्रति माह वेतन के रूप में कितना रुपया मिलता है, वेतन आपसे पूछा गया है इनका। तो फ्रेंड्स संसद सदस्यों की बात हो रही है तो इनका प्रति माह का वेतन होता है पैंतालीस हजार। पैंतालीस हजार आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिएगा क्वेश्चन को, बहुत बार पूछा गया है। आंसर कीजिए क्या होगा राइट आंसर। ऑप्शन है प्रधानमंत्री को, राष्ट्रपति को, लोकसभा अध्यक्ष को या फिर संसदीय मामलों के मंत्री को। तो फ्रेंड्स लोकसभा सदस्य जो हैं वो अपना त्यागपत्र देते हैं लोकसभा अध्यक्ष को। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये लीजिए question number thirty thirty five, thirty five आपके सामने है और आपसे पूछ लिया गया है कि किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था की बात करें तो इसको लागू किया गया था 1976 यानी कि उन्नीस सौ छिहत्तर से। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है फ्रेंड्स, आंसर बताना है इस क्वेश्चन का। लोकसभा में कम से कम कितने शस्त्र बुलाए जा सकते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है। वर्ष में एक बार, वर्ष में दो बार, वर्ष में तीन बार या फिर वर्ष में चार बार। तो फ्रेंड्स वर्ष में दो बार शस्त्र बुलाया जा सकता है लोकसभा में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? प्रधानमंत्री, विरोधी दल का नेता, शासक दल का मुख्य सचेतक या फिर लोकसभा अध्यक्ष। आपका आंसर होगा लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। इसको लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का अध्यक्ष कौन चुनता है? फ्रेंड्स लोकसभा के अध्यक्ष के बारे में बात हो रही है। ऑप्शन है राष्ट्रपति, लोकसभा के सदस्य, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य या फिर संसद के सदस्य। लोकसभा के अध्यक्ष की बात करें तो लोकसभा के सदस्य चुनते हैं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? एक सेकंड देखो, ये रहा अपना क्वेश्चन। लोकसभा के अध्यक्ष की बात हो रही है तो लोकसभा के अध्यक्ष जो है लोकसभा का, उसको चुनते हैं, लोकसभा के सदस्य चुनते हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? लोकसभा के सदस्य, ऑप्शन बी राइट आंसर है। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम पहुंच चुके हैं। आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे पहुंच चुके हैं हम। आपसे पूछा जा रहा है अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष या फिर हम कहें प्रोटेम, प्रोटेम स्पीकर कह दो या फिर अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष कह दो, कौन नियुक्त करता है? तो देखो प्रोटेम स्पीकर या फिर हम कहें अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष, इसकी नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। किसके द्वारा की जाती है फ्रेंड्स? आपको ध्यान रखना है राष्ट्रपति के द्वारा, ऑप्शन ए राइट आंसर है। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा राइट आंसर। आपसे पूछा जा रहा है लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जाती है? Very very important. Option A विघटन के द्वारा, बिल्कुल। शस्त्रावस ये क्या है, शस्त्रावसान के द्वारा, ये भी बिल्कुल सही है। स्थगन के द्वारा, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आंसर होना चाहिए ऑप्शन डी, बिल्कुल ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41 पे हम पहुंच चुके हैं फ्रेंड्स। देखिए 41 पे पहुंच चुके हैं, इसका आंसर बताइए क्या होगा। लोकसभा की सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है। लोकसभा की सामान्य अवधि, लोकसभा की सामान्य अवधि पूछी गई है फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको बताना है। लोकसभा की सामान्य अवधि जो है, सामान्य अवधि लोकसभा की संसद द्वारा पारित अधिनियम में उसे बढ़ाई जा सकती है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, 42 पे पहुंच चुके हैं, इसका आंसर बताइए क्या होगा। आपसे पूछा है लोकसभा में किसी सदस्य की सदस्य कितने दिन तक लगातार अनुपस्थित रहने से समाप्त होती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में फ्रेंड्स। तो आंसर बताइए इसका आंसर क्या होगा।
देखो अगर कंटिन्यूअसली दो महीने दो महीने एब्सेंट है, अनुपस्थित है, तो उसकी जो सदस्यता है वो समाप्त हो जाएगी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, इसका आंसर बताइए। संसद के सत्र में उपस्थित रहने और संसदीय समितियों की बैठकों में भाग लेने के लिए सांसद को कितने दैनिक भत्ता मिलता है? आपको बताना है दैनिक भत्ता कितना मिलता है, ये बताना है फ्रेंड्स। आंसर बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। तो कितना मिलता है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा एक हजार। संसद के सत्र में उपस्थित रहने और संसदीय समितियों में की जो बैठक होती है उनमें भाग लेने के लिए जो सांसद होता है उसको जो भत्ता मिलता है, दैनिक भत्ता यानी एक दिन का भत्ता, वो मिलता है एक हजार। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर। अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आंसर बताइए क्या होगा। सांसद को, अब देखो यहाँ क्या पूछा है, कंफ्यूज नहीं होना है। सांसद को सुचारू रूप से अपना कार्यकाल चलाने के लिए प्रत्येक महीने, प्रत्येक महीने की बात हो रही है, कितना कार्यकाल भत्ता मिलता है? तो फ्रेंड्स प्रत्येक महीने मिलता है चौदह हजार। आपको ध्यान रखना है चौदह हजार क्या मिलता है, भत्ता मिलता है। नेक्स्ट देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए फ्रेंड्स। आपसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव जो कि है लोकसभा के बैठक की अंतिम तिथि। देखो ध्यान दीजिए, लोकसभा के बैठक की एक तो अंतिम तिथि और दूसरी बैठक जो होगी उसकी प्रथम तिथि, तो इसके बीच जो ड्यूरेशन होना चाहिए ना, मतलब इसके बीच कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसके बीच में देखो छह महीने से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए, छह महीने से अधिक का। तो आपका आंसर किसके साथ जाएगा, ऑप्शन डी। ऑप्शन डी के साथ हमारा आंसर जा रहा है, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। तो चलो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, तैयार हो? चलो इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, लोकसभा का नेता कौन होता है? इसका आंसर तो पता होना चाहिए आप सभी को। लोकसभा का नेता, लोकसभा का नेता कौन होता है, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स। तो देखो ऑप्शन है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्रधानमंत्री, क्योंकि लोकसभा का नेता पूछा गया है लीडर, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है, किसमें प्रस्तावित हो सकता है ये बताइए। वित्तीय बिल की बात हो रही है, वित्तीय बिल देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा और आंसर कीजिएगा क्या होगा राइट आंसर। फ्रेंड्स कोई भी वित्तीय बिल जो है वो प्रस्तावित हो सकता है, केवल लोकसभा में प्रस्तावित हो सकता है। किसमें हो सकता है? केवल लोकसभा में। ऑप्शन बी राइट आंसर है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर बताइए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा? आपसे पूछा अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में। और देखो अब अगर आप कंप्लीट वीडियो आपने देखा होगा, स्टार्टिंग से लेके वीडियो देख रहे होगे ना, तो आपको खुद को पता चल रहा होगा कि यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं वो कितने इंपॉर्टेंट है, कितनी बार पूछे जा चुके हैं फ्रेंड्स। तो अविश्वास प्रस्ताव की बात हो रही है, किस सदन में लाया जाता है? लोकसभा में। लोकसभा में लाया जाता है अविश्वास प्रस्ताव। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का वह संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है जिसकी सीमाएं नौ संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों को स्पर्श करती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिए, क्वेश्चन आपके सामने है और इसके लिए चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, तो इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा राइट आंसर। तो देश का उस संसदीय निर्वाचन क्षेत्र का नाम बताना है जिसकी सीमाएं नौ संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों को स्पर्श करती है। तो फ्रेंड्स ये है RAJASTHAN में। RAJASTHAN में कौन सा है? Nagaur. Option D right answer है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 पे पहुंच चुके हैं। किस लोकसभा में निर्वाचित महिला सांसदों की संख्या सबसे कम है? सबसे कम किसमें है ये बताना है। प्रथम लोकसभा, द्वितीय लोकसभा, पांचवी लोकसभा या फिर छठी लोकसभा? ऑप्शन डी छठी Lok Sabha. Next question number 51, 51 आपके सामने है, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा। लोकसभा में मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य कितने चाहिए? न्यूनतम सदस्य कितने होने चाहिए ये बता दीजिए। तो देखो लोकसभा में मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास का जो प्रस्ताव लाया जाएगा तो उसके लिए न्यूनतम 50 सदस्य होने चाहिए। आपको ध्यान रखना है कितने सदस्य होने चाहिए, 50। ऑप्शन डी राइट आंसर है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम लोकसभा की पहली बैठक कब हुई? प्रथम लोकसभा की पहली बैठक पूछी जा रही है। तो प्रथम लोकसभा जो हुई उसकी पहली बैठक की बात करें तो 13 मई उन्नीस सौ बावन, 13 मई उन्नीस सौ बावन राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट 53 पे पहुंच चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 53 अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा। आंसर बताइए इस क्वेश्चन का। आपसे क्या पूछा गया है, भारत के संविधान में निर्धारित किए गए अनुसार लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम हो सकती है, कितनी हो सकती है अधिकतम? 547, 545, 552 या फिर इनमें से कोई नहीं। आपका आंसर हो जाएगा option C, option C correct answer होगा, ऑप्शन सी।
ठीक है, आंसर पता चल चुका होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर इस क्वेश्चन का, पांच सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? आपसे क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा यानी क्षेत्रफल के अनुसार बताना है, सबसे बड़ा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? किसके अकॉर्डिंग पूछा है? क्षेत्रफल, एरिया के अकॉर्डिंग पूछा है। आपका आंसर हो जाएगा लद्दाख। लद्दाख सबसे बड़ा है एरिया के अकॉर्डिंग, ठीक है, यह आपको ध्यान रखना है। और जनसंख्या के अकॉर्डिंग यूपी। नेक्स्ट देखिए, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? जनसंख्या, क्षेत्रफल, गरीबी या फिर भाषा। तो लोकसभा की अगर हम बात करते हैं तो लोकसभा में राज्यों को जनसंख्या के अकॉर्डिंग, जनसंख्या के यानी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग सीटें आवंटित होती है। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। आपसे पूछा जा रहा है संसद का चुनाव लड़ने के लिए एक प्रत्याशी जो होता है उसकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? फ्रेंड्स, आप अगर संसद का चुनाव लड़ना चाहते हो तो आपकी न्यूनतम आयु कम से कम होनी चाहिए 25 वर्ष की। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट ये बताइए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा, पहले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, शून्यकाल के बारे में पूछा जा रहा है। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि देखिए चैनल को जब आप लाइक करते हो, शेयर करते हो वीडियो को, तो उससे आपकी तरफ से पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिलता है, ताकि हम मोटिवेट होते हैं, एनर्जी मिलती है हमें, ताकि हम बेस्ट कंटेंट के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको प्रोवाइड कर सके। चलो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा राइट आंसर। आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा। शून्यकाल के बारे में पूछा गया है, तो शून्यकाल की अगर हम बात करें तो जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामलों पर विचार होता है तो उसी को हम कहते हैं शून्यकाल। ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, इसका आंसर बताइए फ्रेंड्स, लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? अधिकतम संख्या पूछी गई है। ऑप्शन है 250, 140, 543 या फिर 550। फ्रेंड्स लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले सदस्य जो हैं इसकी अधिकतम संख्या आपसे पूछी जा रही है, जो कि होती है 543। 543 पूछा गया है और कुल मतलब कि दो एंग्लो इंडियंस को मिला के 545। तो आंसर देखो यहाँ पे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर दे रहा है 545 नहीं है तो 543 राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये सी। और अगर यहाँ पे 543 नहीं होता और इसकी जगह 545 होता तो उस केस में हम 545 करते, क्योंकि 543 प्लस दो एंग्लो इंडियंस, ठीक है, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। और फ्रेंड्स देखिए इस तरह से करके आज का जो हमारा टॉपिक था लोकसभा, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चंस को हमने यहाँ पे कवर किया है, कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा है। तो अगर आपने कंप्लीट वीडियो देखा होगा तो आपको खुद को पता होगा कि ये क्वेश्चन कितनी बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं। तो फ्रेंड्स बस लास्ट में आपसे इतनी ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, जितना हो सके आप वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने आपके जो भी फ्रेंड्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के पास, क्योंकि आपकी तरफ से जब हमें पॉजिटिव रेस्पॉन्स आता है तो हमें मोटिवेट होते हैं, हमें एनर्जी मिलती है ताकि बेस्ट वीडियो हम आपके लिए लेके आ पाएँ ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट के साथ। और देखो हमारे यहाँ पे क्या हो क्या रहा है, जो ये सीरीज चल रही है ना इस चैनल पे, इसमें हम कर क्या रहे हैं कि चाहे RAJASTHAN जीके हो चाहे Indian GK हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो, टॉपिक वाइज वीडियोस करा रहे हैं, ताकि इससे क्या होगा कि आपका टॉपिक भी कवर हो जाएगा और उस टॉपिक से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस है ना, जितने भी क्वेश्चंस वो सारे जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए वो सभी क्वेश्चंस आपके अच्छे से रिवाइज हो जाए। और फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हो NTPC एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, NTPC, PATWAR और इन सभी में आपको पता है इंडिया जीके भी आती है, काफ़ी ज़्यादा पार्ट आता है इंडिया जीके, Science, RAJASTHAN GK, इन सब का। तो देखो इसके लिए यही बेस्ट तरीका यही रहेगा कि एग्जाम का लास्ट मोमेंट है तो इस समय देखो थ्योरी सेक्शन पढ़ने का टाइम किसी के पास नहीं होता, तो ज़्यादा से ज़्यादा जितने ज़्यादा क्वेश्चंस का रिवीजन कर सके, प्रीवियस ईयर के जितने पेपर्स लगा सके उतने पे, पेपर्स यहाँ पे लगा ले, उतने क्वेश्चंस यहाँ पे कर ले। और यहाँ पे टॉपिक वाइज हम वीडियोस लेके आ रहे हैं, इसमें वही प्रीवियस ईयर के प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो टॉपिक वाइज यहाँ पे कवर करा रहे हैं। तो चलो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा अच्छे से, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.